मेडिकल की परीक्षा का भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी का एक बहुत ही बड़ा जो पुराने समय से खेल चल रहा था, उसका पर्दाफाश हो चुका है। कुलपति भी चेंज हो गए हैं। सबसे पहले हम देखेंगे BAMS और MBBS BHMS भी समेटे में आ गया है। इनके तहत में फर्जीवाड़ा जो चल रहा था, राज्यपाल के एक्शन पे जो अब एसटीएफ जांच कर रही है सीएम के आदेश पे। आगे हम खबर में पढ़ते हैं अभी स्थिति क्या है। मेडिकल की परीक्षा में फर्जीवाड़ा रोकने के लिए यूनिवर्सिटी ने शुरू की कवायद। मतलब यूनिवर्सिटी ही पहले ड्रामाबाजी करा रही थी, अब फर्जीवाड़ा रोकने के लिए कुलपति चेंज हुए हैं तो कसौटी कसी गई है। विश्वविद्यालय कराएगा आंसर शीट स्कैन। अच्छा, इसमें मैं आपको बता देता हूँ, भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी में मेडिकल एग्जाम में फर्जीवाड़ा रोकने के लिए कवायद शुरू कर दी गई है। अब एमबीबीएस और BAMS की आंसर शीट को स्कैन किया जा रहा है। इसके बाद उनको सीधे एग्जामिनर के पास चेक करने के लिए भेजा जाएगा। इससे मेडिकल एग्जाम के बाद आंसर शीट होने वाले फर्जीवाड़े पर पूरी तरह से अंकुश लग सकेगा। इस तरह रुकेगा फर्जीवाड़ा। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी में मेडिकल MBBS BAMS कॉपियां बदलने का मामला खुलने के बाद फर्जीवाड़ा रोकने के लिए कवायद शुरू की गई है। हाल हाल ही में मेडिकल एग्जाम पूरे किए गए हैं। एग्जाम कंट्रोलर ओम प्रकाश ने बताया कि पहली बार एग्जाम सेंटर से मेडिकल की कॉपियां नोडल केंद्र पर भेजने का निर्णय लिया है। इसके बाद सॉफ्ट कॉपी एग्जामिनर को चेक के लिए भेजी जाएगी। मतलब हार्ड कॉपी यहीं रहेगी, सॉफ्ट कॉपी एग्जामिनर के पास भेजी जाएगी चेक करने के लिए। एक कॉपी यूनिवर्सिटी अपने हैंडल में ही रखेगी। बात करते हैं आगे, मेडिकल की कॉपियों को किया जाएगा स्कैन। कुलपति आशु रानी ये कोटा से आई हैं। कुलपति कुलपति आशु रानी ने बताया है कि परीक्षा केंद्र से कॉपियों को सीधे नो, नोडल केंद्र भेजा जाएगा। इसके बाद उन कॉपियों को स्कैन किया जाएगा, जिससे अगर कोई कॉपी बदलती है तो उससे मिलान किया जाएगा, किया जा सकेगा। नोडल केंद्र से कॉपियों का चेक कराया जाएगा।
जिससे किसी भी प्रकार की कोई अव्यवस्था न हो सकेगी। मेडिकल की बुक्स बदलने का प्रकरण। यूनिवर्सिटी में एसटीएफ ने आठ लोगों को मेडिकल की कॉपियां बदलने के मामले में जेल भेज दिया गया है। ऑटो चालक देवेंद्र कुमार, छात्र नेता राहुल पाराशर, एजेंसी कर्मचारी रोहित कुमार रोहित और दिल्ली के एक के डॉक्टर अतुल को भी गिरफ्तार किया है, जिसमें ऐसे लोग भी शामिल हैं जो कॉपियां लिखने का कार्य करते थे। हम इधर लिखा है, अकादमिक काउंसलिंग की मीटिंग आज। यूनिवर्सिटी में सोमवार को अकादमिक काउंसलिंग की बैठक काउंसलिंग की बैठक जिसमें कुछ अहम निर्णय लिए जाएगा। मतलब काउंसलिंग की बैठक बैठक होगी जिसमें कुछ अहम निर्णय लिए जाएंगे। एग्जाम की गुणवत्ता पर फोकस, एग्जाम की गुणवत्ता पर फोकस, ये साइड्स में इस यहाँ लिखा हुआ है, ये वाला एग्जाम की गुणवत्ता पर फोकस, ये डॉट डॉट चल रहा है जो मेरा वहाँ। कुलपति ने बताया कि मेडिकल के एग्जाम की तरह पूरी दूसरी परीक्षाओं को कराने के लिए कवायद की गई है। एग्जाम की गुणवत्ता बनाए रखने के लिए हर संभव प्रयास किए जाएंगे। एग्जाम सेंटर से नोडल केंद्र तक पहुंचाने वाली आंसर शीट विशेष निगरानी में भेजी जाएगी, जिसके साथ ही नोडल केंद्र पर भी सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में रखी जाएगी, जिसकी जिम्मेदारी इसकी जिम्मेदारी तय की जाएगी। अब हमारी जो यूनिवर्सिटी की कुलपति जी हैं वो क्या कह रही हैं, इनके हम शब्द को सुनते हैं। मेडिकल एग्जाम के बाद आंसर शीट को नोडल केंद्र पर भेजा जाएगा, जहां उनको स्कैन किया जाएगा। इसके बाद soft copy examiner soft copy examiner को चेक करने के लिए भेजी जाएगी। इस प्रोसेस को पूरा किया जा रहा है। ये इस बात ये बात कही किसने है? आशु रानी, कुलपति, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी आगरा। ये बात उन्होंने कहा है। ये खबर हम यहीं खबर करते हैं, एंड करते हैं। आगे की खबर आएगी तो हम आपको ज़रूर दिखाएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।